सो हे गाइस कुड इवनिंग कैसे हैं आप सब लोग आई होप उमीद करता हूँ कि सभी लोग बढ़िया होंगे दोस्तों तो मैं सब बढ़िया रहना मैं हूँ आपका दोस्तो रामकृष्णा और आप देख रहा है हमारा न्यू इंट्रेस्टिंग चलर रामकृष्णा ब्ल को लेकर जाते हैं तो आप अपनी कार को लेकर जाते हैं भाड़े पर पाइटी के साथ में तो गाइस कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि अगर रूट की पाइटी आपको मिल जाती है तो गाइस उस रूट पर कितने टोल प्लाजा हैं इसके वारे में इस वीडियो में म हमें ऊस Roos पर पढ़ने वाले हैं मिलने वाली हैं तो गौइस कितना पैसा लगेगा कितना पैसा क्लिभ की अंद्रे अपुशे को पराई करियेто बिल्कुल भी स्किप नहीं है थो खांवर मैं हर वाल अपनी कार के साथ में ही वीडियो को create करता हूँ और गाइस वीडियो को बनाता हूँ और आप लोगों को सारी information कार से संबनित और सभी चीज़ों के बारे हैं बताता हूँ कार से related जो भी चीज़े होती हैं दोस्तो तो गाइस चलिए और दोस्तो आपको बताते हैं आज की इस वीडियो में तोलफलाजा के बारे में दोस्तो फ्रेंडस आपको मैं बता रहा हूँ तोलफलाजा के बारे में कि आप अगर लोंग रूट पर कार को ले कर जाते हैं है वो हमके पस ओमनी कार हो चाह है ऊमनी के वारे को I-kos कार ओ Forest बोस्टू को अगर अपनी कार को पर पर पके पर चलाते हैं और किस अगर कोई लॉँणुट की काड़ी हापके पस आ जाती है कोई लॉँट की जो रूट मैफ है दोस्तो उसके बारे में बता रहा हूँ कि कितने टोल पिलाजा आपको मिलने वाले हैं दोस्तो अगर आप लौर पर जाते हैं जैसे कि मत्रा दिल्ली जाते हैं जैसे कि मत्रा दिल्ली या आगरा या गौलियर या फिर दोस्तो आप लखनो या कानपूर या फिर बांदा या पिर چित्रकोड या फिर आप जमलपूर या सागर जा रहें कहीं भी जा रहें बहुत तो उस रूट पर कितने टोल आपको मिलने बाले हैं धोस्टो तो आपको मै इस वीडियो में कैलियर कर दूँगा कि दोस्तो यहाँ पर मैं कुछ कार के वार inटेट ले रहा तो यहाँ पर इसको में बहटा देता हूँ और गाइस क्रोम को मैं दुबारा से ओपन कर लेता हूँ तो गाइस यहाँ पर गुगल कहा गए with päe तो गाइस आपर मैंने लिख दिया टोल पलाजा मैप तो दोस्तो अब इसको सर्च करना है हमें जैसी दोस्तो आप इसको सर्च करेंगे तो आपको Chrome चूस करना है तो यहाँ पर मैं Chrome को चूस कर लेता हूँ और गाइस उसके बाद जो सबसे पहला एफ साइट आपको दिखाई दे रहा है उपर सबसे पहला toll plaza on map on a map दोस्तो तो इस पर आपको click करना है दोस्तो तो इस पर आप click करेंगे और दोस्तो कुछ इस तरह का आपका सामने interface आएगा और guys कुछ process होगी थोड़ी सी और guys उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तो कि आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजाएगा दोस्तो तो guys यहाँ पर जो आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा toll plaza as between two station दोस्तो search toll plaza इस पर click करना है उसके second वाले पर click करना है इस वाले पर नीचे वाले पर दोस्तो जैसे इस पर click करेंगे तो दोस्तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा तो guys आपको यहाँ पर दिखाई देगा source name destination मतलब की आप कहां से कहां जाना चाहते हैं दोस्तो अगर आप road से car से जा रहे हैं मतलब तो guys आप कहां से कहां जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको source में click करना है और यहाँ पर डाल देना आपको दतिया जैसे कि मैं दतिया से travel कर रहा हूँ और जो destination है मेरी जो destination दोस्तो हो है मेरी मत्थुरा दोस्तो मैंने यहाँ पर मत्थुरा डाला और यहाँ पर सबसे उपर दिखा है मत्रा उत्ता प्रदेश तो गाइस यहाँ पर लिखा हुगा है नीचे add more destination मतलब की बाया तो यहाँ पर आपको नहीं डालना कोई दिक्कत नहीं है अगर आप लोग डालना चाहते हैं डाल सकते हैं बटन में डालना हूँ तो यहाँ पर आपको नीचे दिख रहा हुगा select mood of travel मतलब की किस चीज़ से आप travel कर रहे हैं car, lcv, bus track, up to, three axle vehicles, four to six axle, six more, six or more axle लग की जिस बहां से आप travel कर रहे हैं उस बहां को यहाँ पर आपको choose कर लेना है तो जैसे कि मैं अपनी car से जा रहा हूँ तो यहाँ पर मैंने car को choose करके रखा हुआ है और नीचे लिखा हुआ है search तो दोस्तों यहाँ पर आपको इसको डालने के बदतिया से आप जा रहे है मतला तक यहाँ पर search करना है जैसी दोस्तों आप यहाँ पर search करेंगे कुछ आपके सामने कुछ इस तरह का इंटर प्रॉसेस होगा थोड़ा सा और गाईस यहाँ पर finally open हो चुका है आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर आपको जो लपकी लाइटिंग हो रही है जो जहाँ पर जब मलपकी लपकी लाइट जैसी जल रही है यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यह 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 सारे दोस्तों टोल है और गाईस आपक कर रहे हैं तो दसीजा से गवाली और तक आपको कोई टोल मिले वाला, जैसे आप गवाले क्रोस करेंगे तो आपको मुरेणा में टोल मिले गा, एक दोलपूर के आगे टोल मिलेगा एक आगरा के पास टोल के बाँ दोस्टो तो आप यहां देख सकते दोस्तो अच्छी तरह God से देख लीजेगा मैं आपको अच्छी तरह दिखा ही दे रहा हूं कि दोस्तो यहां पर जो चूश किया है वह यहां पर destination कर ना माद चुका है और आपको यहां पे बता रहा है कि कितने टोल यहां पे आपको मिलने वाले दोस्तों और गाइस इसकी जो काउंटिंग होगी वह आपको लीचे में दिखा दे रहा हूं दोस्तों कि यहां पर फाइनली कितने टोल आपको मिलने वाले हैं तो जैसे दोस्तों आप यहां क्लिक करें यहां पर लिखने आजाएंगे कि किद्रे टॉल आपको मिलने वाले दोस्तों यह देख सकते हैं धूरी एक दो तीन चार में लगा के यहाँ पर पर नाम लिखा हुआ है पहला चंदा ऑला तो दोस्तों ये उस जगे के नाम है जिस जगे पर toll अवेले वाले दोस्तों और गाईस इनकी क्या price है क्या पैसा है दोस्तों यहां पर सारा कुछ आपको दिखाई देगा तो यहां पर दिख सी दोस्तों की 70 रुपए आपको पहला कटेगा फिर 60 कटेगा 80 रुपए और तो गाइस यहां पर आपको चार टोल दिखाई दे रहा है कि कितना पैसा है कितना कटेगा एक टोल पर सारा कुछ यहां पर दिखाई दे रहा है डिटेल में दोस्तो तो गाइस इस तरीके से आप लोग अपने तूट मैप के बारे में जानकारी समझ सकते हैं दोस्तो देख सक तो guys आप लोग परेशा नहीं हो ना अब लकुल भी, आप लोगों को आप लोग परेशन हो जाते हैं, कि क्या करें, उस रूट पर कितने टोले, और उसे रिसाब से, आप अपने कस्टमर को अपने पाइटी को हैंडल करें कि आपको कितना खर्चा आ जाएगा इसको इसको दिखने के बाद दोस्तों आप उनको अपना पैमेंट बताएं ट्रैबल का डेस्टीनेशन का तो दोस्तों आप लोगों सारी प्रिक्रिया समझ में आगे होगी कि आप लोंग रूट पर जाते हैं अपनी कार को लिए करके तो कैसे जानकारी करें कि उस रूट पर कितने टोल पढ़ेंगे क्या प्राइच रहेगा एक टोल का तो दोस्तों मैंने सारा कुछ आपको इस वीडियो में बता दिया है कि आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों तो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करने दोस्तों और जो लुग हुमारे चनल पन रहें तो कुछ श्राइब कर देना और प्रेस कर देना जिसे कि में कोई भी वीडियो जालो उसके notification आप तक पहने पहुंची दोस्तो और guys थोड़ा सा लेट हो गया है मैं तो उसके लिए sorry दोस्तो अब आपको continue video मिलेगा है तो थोड़ा सा काम मैं पजी हूँ तो उसके वज़े से मैं continue video नहीं डाल पा रहा हूँ और काफी लोगों ने मुझे comment किया है कि भीया आप continue video क के साथ में तो अब एक लितना ही टाटा वाय वाय चैन बंदे वात्रम